आज सारा स्ट्रांग होल्ड नरेंद्र मोदी जी का स्ट्रांग होल्ड है। मेरा काम है कर्म करना, फल भगवान देंगे। पांच वर्षों से तपस्या कर रहा हूँ, कर्म कर रहा हूँ और मैंने अपना रिपोर्ट कार्ड भी जारी किया है। जो मोदी जी कहते हैं सोच समझकर सत्य कहते हैं, अवश्य होगा।
जो BJP का स्ट्रांग होल्ड कहा जाता था वहां से आप लड़ रहे हैं, पिछली बार भी लड़े थे, काफी कम मार्जिन था, इस बार क्या प्लानिंग है विक्ट्री के लिए?
आज सारा स्ट्रांग होल्ड नरेंद्र मोदी जी का स्ट्रांग होल्ड है। और क्यों है? आज पूरे देश में नरेंद्र मोदी जी ने जो गरीब कल्याण योजनाओं का एक बहार लगाया है, गरीबों तक योजनाएं पहुंचाई है, किसी को घर दिया है, किसी को शौचालय दिया है, किसी को गैस दिया है तो किसी को पानी दिया है, हर किसी के लिए उन्होंने चिंता की है। और इसलिए ये जो आप बयार देख रहे हैं, ये जो वेव देख रहे हैं, और आज जो बड़े बड़े विपक्षी पार्टियों के महल उनके ध्वस्त हो रहे हैं, वो नरेंद्र मोदी जी के कामों के लिए हो रहा है।
सर, तीन बार के इनकम्बेंट एमपी को इस बार चेंज करके नए किसी व्यक्ति को दिया गया है टिकट, कैसे देखते हैं? क्या वो एंटी इनकम्बेंसी बहुत हाई थी, डरे हुए हैं?
ये उन देखिए, ये उनके पार्टी का आंतरिक आंतरिक विषय है, मैं उस पर कमेंट नहीं करूंगा। मेरा काम है कर्म करना, फल भगवान देंगे। पांच वर्षों से तपस्या कर रहा हूं, कर्म कर रहा हूं और मैंने अपना रिपोर्ट कार्ड भी जारी किया है। पांच वर्षों में जो काम किया है उसका रिपोर्ट कार्ड जारी किया है और इस रिपोर्ट कार्ड के आधार पर ही हम आगे बढ़ रहे हैं।
सर, सातोपड़ा में यूजुअली जो वेसल्स है फंस जाते हैं, बोट फंस जाते हैं, काफी रेस्क्यू करना पड़ता है, वहां भी आप लोगों की प्लानिंग है कुछ ब्रिज बनाने का?
वहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार केंद्र में नरेंद्र मोदी जी ने आशीर्वाद दिया है, नितिन गडकरी जी ने ऐलान किया है कि सातपड़ा से जनीकुदा तक ब्रिज बनेगा, जो कि अपने आप में एक ऐतिहासिक ब्रिज होगा, जो अपने आप में बहुत बड़ी बात होगी। और आज नितिन जी भी वहां आ रहे हैं।
सर प्रॉब्लम सर ये प्रॉब्लम जो है इतना पुराना है, तो आज तक क्यों रिजॉल्व नहीं हो पाया स्टेट में? पच्चीस साल से गवर्नमेंट है।
मानसिकता नहीं थी, इंटेंशन नहीं था, हमने हम हारते हुए भी हमने इस विषय को आगे बढ़ाया और इस कारण आज लोगों का समर्थन और प्यार हमारे लिए।
मोदी जी ने कहा सर चार जून एक्सपायरी है BJP गवर्नमेंट की।
जो मोदी जी कहते हैं सोच समझकर सत्य कहते हैं, अवश्य होगा।